माइकोलिव में हुए हमले में पैंतालीस से ज्यादा लोग जख्मी, रिहायशी इमारतें, हॉस्पिटल और स्कूल पर रूसी हमले का आरोप। कीव ओब्लास्ट में एनिमल शेल्टर पर बमबारी, तीन सौ पचपन कुत्तों की मौत। कीव के अलग अलग हिस्सों में तबाही का जायजा लेने पहुंचे राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की, जवानों के साथ देखे हालात। एक राहत केंद्र भी पहुंचे ज़ेलेंस्की, वहां लोगों को दी जा रही मदद की जानकारी ली, राहत कर्मियों का भी किया धन्यवाद। यूक्रेन के नरसंहार के आरोपों को लेकर बूचा पहुंचा मानवाधिकार दल, कैमरे में कैद किए हालात। बूचा में बड़ी संख्या में लाशें मिलने पर यूक्रेन ने की और सख्ती की मांग, विदेश मंत्री बोले नरसंहार के लिए रूस पर लगे और सख्त पाबंदी। बूचा का यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने किया दौरा, कहा क्या अब भी रूस के साथ शांति वार्ता करना संभव। बूचा में बर्बरता को लेकर बाइडन ने पुतिन पर किया बड़ा हमला, कहा रूसी राष्ट्रपति पर चले युद्ध अपराध का मुकदमा। बूचा में बर्बरता को लेकर अमेरिकी राष्ट्रपति का वादा, रूस पर और कसेंगे आर्थिक शिकंजा। जर्मनी के फ्रैंकफर्ट में बूचा में नरसंहार के खिलाफ प्रदर्शन, प्रोजेक्टर के जरिए दिखाई तस्वीरें, रूस का किया विरोध। कीव के अलग अलग हिस्सों में रूसी हमले से तबाह जिंदगी की तस्वीरें आई सामने, चारों तरफ दिखा विनाश। मोजाइन इलाके में भी दिखा लाशों का अंबार, रूसी जवानों के कपड़े भी मिले, राहत कर्मियों ने समेटा। चेर्निहिव न्यूक्लियर प्लांट में एक बार फिर यूक्रेन की फौज ने संभाला मोर्चा, लोगों ने सेना के जवानों का किया अभिवादन। बूचा मामले को लेकर जर्मनी ने दिखाई सख्ती, रूस के चालीस डिप्लोमेट्स को बाहर निकाला, पांच दिन में देश छोड़ने का आदेश। मारियोपोल में भी रूसी हमले का कहर, यूक्रेन को शक, वहां बूचा से ज्यादा हालात खतरनाक। यूक्रेन की सरकार का दावा, रूसी हमले में चौबीस फरवरी से अब तक अठारह पत्रकारों की गई जान। सुमी इलाके में लोगों के आरोप, रूसी फौज ने उनके घरों में की लूटपाट। आज संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को संबोधित करेंगे यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की, ब्रिटेन ने दी जानकारी। बूचा जैसे हालात के बाद यूरोपियन यूनियन ने जताई नाराजगी, कथित वॉर क्राइम की जांच के लिए भेजेगा जांच दल। यूक्रेन के नॉर्दर्न रीजन का दावा, ज्यादातर हिस्सों से रूसी फौज वापस। रूसी हमले के बाद बयालीस लाख से ज्यादा यूक्रेनी नागरिक देश छोड़कर भागे, यू एन का दावा। ऑस्ट्रेलिया ने रूस को दिया झटका, ज्वेलरी, गाड़ी, लग्जरी आइटम और फर प्रोजेक्ट की नहीं करेगा निर्यात। पाकिस्तान में सियासी घमासान, सुप्रीम कोर्ट में विपक्ष की अर्जी खारिज, आज फिर होगी सुनवाई। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की बड़ी टिप्पणी, कहा संसद में जो कुछ भी हुआ उसकी समीक्षा जरूरी। पूर्व चीफ जस्टिस गुलजार अहमद हो सकते हैं पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री, इमरान खान ने किया नॉमिनेट। इमरान खान ने जनता के सवालों का दिया जवाब, विपक्ष के लिए चोर, डाकू और लुटेरे का पुराना राग अलापा।
इमरान ने अपनी सरकार के फैसले को ठहराया सही, कहा जो देश के लिए था सही वही किया। इमरान खान ने विपक्ष पर एक बार फिर लगाया खरीद फरोख्त का आरोप, कहा बीस से पच्चीस करोड़ में सांसदों का जमीर खरीदकर विपक्ष हड़पना चाहती है सत्ता। इमरान खान को लगा बड़ा झटका, national security adviser Moeed Yusuf ने दिया इस्तीफा। इमरान पर भड़के बिलावल भुट्टो, पूछा इमरान का घमंड बढ़ा या पाकिस्तान का संविधान।
पाकिस्तान की आईन का दिफा करना ये सिर्फ पीपल्स पार्टी का मसला नहीं, ये सिर्फ नून लीग का मसला नहीं, ये हर एक पाकिस्तानी का जिम्मेदारी है।
Sri Lanka में नहीं थम रहा प्रदर्शन, उग्र भीड़ ने बस को किया आग के हवाले। कोलंबो में जबरदस्त प्रदर्शन, राष्ट्रपति भवन की ओर बढ़ी हजारों की भीड़। कोलंबो के इंडिपेंडेंस स्क्वायर पर भी उमड़ी हजारों की भीड़, सरकार के खिलाफ प्रदर्शन। Sri Lanka में विपक्ष के नेता सजित प्रेमदासा ने भारत से मांगी मदद, पी एम मोदी से लगाई गुहार। Sri Lanka में खाने पीने के सामानों की भारी किल्लत, गैस और अन्य जरूरी चीजों की भी परेशानी, बेतहाशा बढ़े दाम। गोरखनाथ धाम में हुए हमले का आतंकी कनेक्शन, सुरक्षाकर्मियों पर हमला करने वाले शख्स ने ली कट्टरपंथी बनने की ऑनलाइन ट्रेनिंग। हाल के दिनों में आरोपी अहमद मुर्तजा गया था नेपाल, लुम्बिनी और कोयम्बटूर का किया था दौरा। ए टी एस एस टी एफ के हाथ लगे आरोपी अहमद मुर्तजा अब्बासी से जुड़े कई कागजात, कई बैंकों के ए टी एम कार्ड भी जब्त। आरोपी के पिता ने उसे बताया मानसिक रोगी, बोले अगर वो आतंकी होता तो गोरखनाथ धाम बंदूक लेकर जाता।
और आतंकी होता तो बंदूक उंदूक लाठी डंडा ये कुछ लोहा लक्कड़ लेके थोड़ी अटैक करता। वो अपने ही दिमाग के बहकावे में था। अब आप उसको ये समझिए कि वो बेसिकली मानसिक रोगी है और वही है।
हमले की साजिश को लेकर गोरखपुर पहुंचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, गोरखनाथ मंदिर जाकर पुलिस अधिकारियों से ली जानकारी। गोरखपुर हमले में घायल पुलिसकर्मियों से मिले C M Yogi, B R D medical college जाकर जाना हालचाल। गोरखनाथ मंदिर परिसर में दो पुलिसकर्मी हुए थे घायल, रविवार को हुआ था हमला। गोरखपुर हमले के मामले में हमलावर मुर्तजा को एक हफ्ते की पुलिस रिमांड में भेजा गया, ए टी एस एस टी एफ करेगी पूछताछ। गोरखपुर हमले की जांच में जुटी पुलिस, आतंकी कनेक्शन से भी इनकार नहीं। चंडीगढ़ पर पंजाब के दावे को लेकर गरमाई सियासत, आज हरियाणा विधानसभा का विशेष सत्र, प्रस्ताव पास करने की तैयारी।
मुख्यमंत्री खट्टर का बयान, चंडीगढ़ पर एक तरफा फैसला मुमकिन नहीं, आपसी बातचीत से होना चाहिए समाधान। पूर्वी दिल्ली नगर निगम के मेयर का आदेश, नवरात्रि के दिनों में मीट की दुकानें बंद रहें। अब हिमाचल प्रदेश के सभी स्कूलों में छात्रों की नौवीं क्लास से पढ़ाई जाएगी भगवत गीता, मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने दिए आदेश। तीन दिन के जम्मू दौरे पर परिसीमन आयोग पहले दिन कठुआ में अलग अलग प्रतिनिधियों ने दिए पंद्रह सुझाव। नीतीश कुमार ने राज्यसभा जाने की खबर को किया खारिज, कहा बीजेपी के लिए बोचहा में करूंगा प्रचार। मुख्तार अंसारी को झटका, जमीन हड़पने के मामले में एम पी एम एल ए court ने जमानत याचिका की खारिज। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने लॉन्च किया ब्रॉडकास्ट सेवा पोर्टल, अब ऑनलाइन आवेदन करके प्राप्त कर सकेंगे अनुमति। राम मंदिर निर्माण में इस्तेमाल होने वाले पत्थर पहुंचने लगे अयोध्या, राजस्थान में तराशे गए पत्थरों और तांबे की पत्तियों को भी हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड ने भेजना शुरू किया। अमरावती में शिवसेना का महंगाई के खिलाफ चाय पर चर्चा कार्यक्रम, सड़कों पर चाय स्टॉल और पीएम मोदी के पोस्टर लगाकर आमजनों को महंगाई से बताया त्रस्त। करौली हिंसा के बाद अभी भी इलाके में तनाव, सात अप्रैल तक जारी रहेगा कर्फ्यू। करौली हिंसा को लेकर गहलोत का बयान, पीएम को घटना की निंदा करनी चाहिए, बीजेपी बोली कानून व्यवस्था सुधारने का काम करें। श्रीनगर में सी आर पी एफ के दो जवानों पर भी आतंकियों ने बरसाई गोली, एक जवान शहीद। शोपियां में आतंकियों ने मेडिकल दुकान के बाहर कश्मीरी पंडित पर की गोलीबारी, हमले में चार लोग जख्मी। पुलवामा में भी आतंकियों ने बरसाई गोली, दो बाहरी लोग जख्मी। अयोध्या में चेकिंग के दौरान आई जी समेत तमाम पुलिस अफसरों ने दो युवकों की जमकर पिटाई की, सी एम योगी को अपशब्द बोलने का आरोप। मैनपुरी में गले तख्ती गले में तख्ती डालकर थाने पहुंचे दो लुटेरे, एनकाउंटर के डर से किया सरेंडर। पूर्वी बर्धमान में युवक की हत्या के बाद जबरदस्त तनाव, कई घरों और वाहनों में आगजनी। कानपुर में सेंट्रल बैंक के एक ब्रांच में लॉकर से रहस्यमय तरीके से गायब हो रहे लाखों के जेवर, एक और वारदात से हड़कंप। बैतूल के जवाहर नवोदय विद्यालय में टीचर पर छात्र की जूते से पिटाई का आरोप, परिजनों ने पुलिस से की शिकायत। गोरखनाथ मंदिर के बाहर हमले के बाद वाराणसी में काशी विश्वनाथ मंदिर की बढ़ाई गई सुरक्षा, तैनात किए गए विशेष कमांडो। आंध्र प्रदेश के इलुरु में दर्दनाक हादसा, गोदावरी नदी में डूबने से तीन की मौत। रायसेन में नई शराब की दुकान खुलने के विरोध में महिलाओं का प्रदर्शन, स्टेट हाईवे चौवालीस पर लगाया जाम। कोरोना की धीमी रफ्तार के बाद धौलपुर के गणगौर में शोभा यात्रा देखने के लिए उमड़ी लोगों की भीड़। बांदा के जंगल में युवक का शव मिलने से सनसनी, पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा।
लखनऊ में आउटसोर्स किए गए सफाई कर्मियों के वेतन में दस फीसदी इजाफा, अब मिलेंगे तीन सौ छियासठ रुपए रोजाना। गाजियाबाद और मेरठ में भी लागू हो सकती है कमिश्नरी व्यवस्था, प्रयागराज, आगरा में भी तैयारी। गोरखपुर से दौड़ने वाली पूर्वांचल एक्सप्रेसवे को मिल सकता है नया नाम, अब निषाद एक्सप्रेस हो सकती है नई पहचान। आज चैत्र नवरात्र का चौथा दिन, मां कुष्मांडा की पूजा के लिए मंदिरों में उमड़ी भीड़। कांगड़ा में बजेश्वरी मंदिर को भव्य तरीके से सजाया गया, दर्शन के लिए पहुंचे श्रद्धालु। झारखंड के गिरिडीह में अवैध माइका खदान धंसा, दो लोगों की मौत। अकोला में साइकिल से दसवीं की परीक्षा देने जा रहे छात्र को बेकाबू ट्रैक्टर ने कुचला, नाराज लोगों ने किया प्रदर्शन। मंडी में सरकारी बस अनियंत्रित होकर पहाड़ी से टकराई, ड्राइवर की मौके पर ही मौत। गुरदासपुर में जमीन विवाद को लेकर दो गुटों में जबरदस्त गोलीबारी, चार लोगों की मौत। एक बार फिर तेल का भाव बढ़ा, दिल्ली में पेट्रोल और डीजल अस्सी पैसे लीटर महंगा। राजधानी में अब पेट्रोल एक सौ चार रुपए इकसठ पैसे लीटर, डीजल का भाव पंचानवे रुपए सत्तासी पैसे लीटर। रेलवे ने कबाड़ बेचकर कमाए छह सौ चौबीस करोड़ रुपए, स्क्रैप पॉलिसी के तहत पिछले कई सालों का रिकॉर्ड तोड़ा। महंगाई के असर से मार्च में मैन्युफैक्चरिंग गतिविधियों में गिरावट दर्ज की गई। फरवरी के चौवन दशमलव नौ के मुकाबले मार्च में चौवन पर आया मैन्युफैक्चरिंग पी एम आई। अगले छह महीनों तक महंगाई से लोगों को राहत मिलने के आसार नहीं। फिक्की ने रूस यूक्रेन युद्ध के चलते पहली छमाही में महंगाई में तेज इजाफा होने की आशंका जताई। रूस और यूक्रेन युद्ध के चलते गेहूं की सप्लाई के संभावित संकट से राहत देने का भारत ने दिलाया भरोसा। वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने कहा, भारत सप्लाई गैप पूरा करने को तैयार। सी एम ई आई ई के मुताबिक फरवरी के मुकाबले मार्च में बेरोजगारी दर में आई कमी। जॉब कंसल्टेंट्स ने मैन्युफैक्चरिंग, रिटेल, ट्रैवल, हॉस्पिटैलिटी में नौकरियों के मौके प्री कोविड स्तर पर पहुंचने का दावा किया। नीदरलैंड्स पहुंचे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, लिसे में ट्यूलिप गार्डन का किया दौरा। हंगरी में घोषित हुए आम चुनाव के नतीजे, विक्टर ओरबन को लगातार चौथी बार देश की कमान। स्पेन के कार्लोस अल्कराज ग्राफिया ने जीता मियामी ओपन का खिताब, फाइनल मुकाबले में नॉर्वे के कैस्पर रूट को हराया।